के लो वल्कम डुकिम रिंट्फाथ व्लकम59 गुमेंटेश्श्टेsentरी उस परडै वीडियो में बात करने वाले हैं Average Atomic Mass Number के बारे में किया होता है आप लोग давно periodic टेबल में देखा होगा कि जब Elements का Atomic Mass लिखा जाता है तो Atomic Mass में बहुत बार आता है अंसर फ्रेक्शन में जिसे हैं अपर तर्टी-फड़ी का वजन लिखा जाता है वह 35.45 के आसपास लिखा जाता है या अप्रॉक्सिमेटली अगर मैं कहूं तो 35.5 लिखा जाता है, अब दिमाग में यह question आता है कि यह जो atomic mass number है, basically यह क्या होता है, चीज से पहले मैंने एक वीडियो बनाया हुआ, नहीं मैंने what do you mean by relative atomic mass number इसको मैं explain किया है, अपको उसका जो वीडियो का link है, वो आपको description में box में मिल जाएगा, या आपको उपर i button प 10 to the power minus 24, अब हमें पैता है, carbon 12 जो होता है, carbon 12 उसके अंदर 6 proton होते हैं, और 6 neutron होते हैं, तो हमने का कि इसके अंदर 12 particles होते हैं, जिनका actual mass होता है, और 6 electron भी होते हैं, मैंने लास्ट वीडियो में इसको बहुत अच्छे से explain किया था, relative atomic mass number वाले वीडियो में आप उसको ज़र 1.66 into 10 to the power minus 24 gram, जिसको हमने कहना start कर दिया 1 amu, तो हम यू कह सकते हैं कि एक proton का वजन is approximately equal to 1 neutron का वजन and that is equal to 1.66 into 10 to the power minus 24 gram, जिसको हम लोग कहेंगे 1 amu, तो अब भाई जिस atom में जितने proton और neutron उसका उतना amu वजन होगा, इस ही साब से अगर मैं बात करूं क्लोरीन में, तो क् 17 proton होते हैं और इसके अंदर 18 neutron होते हैं, तो इसका वजन जो निकल के आना चीए, वो वजन की तरा निकल के आना चीए, इसका वजन होना चीए, 35 amu, because एक proton और एक neutron का मतल़ होता है 1 amu, अचा, पर ऐसा नहीं कि क्लोरीन अकेला एक ही है, इसका वजन 35 amu होना चीए, हमारे प proton होते हैं, बस इसके अंदर neutron दो extra होते हैं, मतलब अब इसके अंदर neutron थे, वो neutron हो जाते है 20, neutron इसके अंदर 20 हो जाते हैं, तो आब मुझे बताइए, इसका वजन कितना हो जाएगा, इसका वजन कितना हो जाता है, तो एक proton और एक neutron का वजन कितना हो रहा था, 1 amu, तो 20 पार इसका वज़न कितना होना चाहिए 37oooo एक ही दिखता है अगर मैं इसका एवरेज भी निकालता हूं तो क्लोरीन की जो एवरेज निकल के आती है वह एवरेज 36 निकल के आनी चाहिए थिवाइड बाई उसको टू कर दो तो आंसर तो 36 आना चाहिए पर प्रियोडिक टेबल में हम उसको लिखते हैं 35.45 तो प्रॉब् होता है हाइड्रोजन वन वन प्रोटियम इसमें एक प्रोटॉन होता है और जीरो न्यूट्रॉन होता है इसके अंदर एक प्रोटॉन होता है और इसके अंदर एक न्यूट्रॉन होता है पर इसके अंदर दो न्यूट्रॉन होता है अच्छा इलेक्ट्रोन सब में एक एक ह इनकी फिजिकल प्रॉपरटी अलग अलग होती हैं। मैंने डिफरन डिफरन टापस आपस के वीडियो बनाया हुआ है। इवन इसका भी मैं जो इसक्रिप्शन आपको वीडियो लिंक है उसको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूगा। वहाँ से उसको देख लिजेगा। इसोटोप, आईसोटोपस, आईसोटो कर दिस्सक्रिप्शन इनकी निटेल वीडियो बनाया है। इनकी कैमिकल प्रॉपरटी वी अलग लग होती'M केभर्प Το एसिट ऑपर्ण पर टी हैं। carbon 12, carbon 13, carbon 14, क्या फरक होगा इन में, सब में electron 6 होंगे, 6-6 electron होंगे, 6-6 proton होंगे, फरक सर्फ किस में आएगा, neutrons में, 6 neutron, 7 neutron, 8 neutron, similarly, हमारे पास chlorine के भी दो atom होते हैं, एक chlorine जिसमें 17 proton और दूसरे में भी 17 proton, पर इसके अंदर 35 proton plus neutron, इसमें 37 proton plus neutron, proton कितने हो गए, 17, neutron कितने हो गए, 18, electron कितने हो गए, 17, इसके अंदर electron 17, इसके अंदर proton 17, इसके अंदर neutron कितने हो जाएंगे, इसके अंदर neutron 20 हो जाएंगे, यानि proton और neutron सब में अलग-अलग होते हैं, तो average हम निकाले कैसे, तो इसके average निकालने का एक बहुत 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 तरीका होता है, यह जो हम average निकाल स्पेक्ट्रोश कोपी मास पर स्पेक्रोश कोपी में काफी मेने वीडियो के सी अवे एवांपन के सब्सक्राइब से 35 कलोरीन का अटम होता है वो almost 75% टाइब होता है और 37 क्लोरीन अटम होता है वो almost approximately 25% टाइब आ जाता है मतलब अगर आप सो एटम निकालोगे तो सिर्फचिव एटम्ने की और 25 यह होगे 37 की होगे मतलब आप 10 एकंज़ समझ लेजे क्या हो जागा 75 of 27.5 इसके हो एन उसके हो जाएंगे है ऑग्षाम और को रिखाएद छॉठे में 15 छो जाएंगे लिखेशनीर के होनो अघर ऒलती से यह तो तो زिज माइन फाइटन को जाएं गर इので और खायव आप्व क्यों फाइटना है आप चारर में से लेता चार फाइट मेई था 10 cm और एक एटम आपको मिलेगा 37 का हर चार एटम में से तीन एटम क्लोरीन 35 के होते हैं और एक एटम क्लोरीन आप देखे परसेंटेज का मतलब ही हो गया 75 is to 25 तो ऐसे लिख सकता हूं 75 is to 25 is 3 is to 1 यह आप उसको 3 is to 1 ले सकते हो अलग अलग तरीका है मेरा लिखने का अगर मैं हजार अटम्स लूँगा तो 750 एटम्स मुझे मिलेंगे क्लोरीन के और 250 एटम्स मुझे के मिलेंगे वो मुझे मिलेंगे क्लोरीन 37 के तो अब इसका एवरेज कैसे निकाले है इस हमें पता है नंबर अब दूटी आउट एक काम कीज़े मुझे बताइए आप क्लोरीन 35 ले रहे हो इसका कितना परसंट ले रहे हो तो आल्मोस हम कह सकते है कि 75 परसंट है इसको हम अप्रॉक्सिमेटली कह सकते है 25 परसंट है तो आप कैसे निकालोगे पहला आइसोटोप बताइए कौन पहले सब 75 परसंट है sharper first तो यह हो जाएगा आपका 75 परसंट मंटीपलाइड वाई उसका मास कितना है उसका मास 35 प्लस दूसरा प्रेजनum परसंटली परसंट मल्टी प्लएड Every loss कितना है उसका मास हिजर्टेजली अब धिक्र में टयमासunda सूछ यहां से समझने में ठीक है bracket close whole divided by 100 अब since तुमने percentage में लिया आता तो divide by 100 या तो तुम इसको ऐसे भी लिख सकते थे 0.75 into 35 plus 0.25 multiplied by 37 bracket whole divided by कितना करते हैं whole divided by इसको 1 करते थे 0.75 0.25 मतला आप किस में से निकाल रहे हैं out of 1 में से निकाल रहे हैं या आप इसको ऐसे लिख सकते थे 3 multiplied by 35 plus 1 multiplied by 37 whole divided by 4 क्योंकि आप तोटल किस में से निकाल रहे हो आप अभी तोटल 4 में से निकाल रहे हैं can you say this? इसलिमन नहीं पहले बताया 1000 में से ले रहे हो percentage निकाल रहे हो, अगर आप percentage ले रहे हो हो सकता था कैसे यह हो सकता था 0.75 की जगे आप लिख देते 7.5 multiplied by 35 plus 2.5 multiplied by 37 whole divided by whole divided by कितना आएगा 10 आएगा क्योंकि आप 7.5 और 2.5 ले रहे हो मतला out of 10 की बात कर रहे हो तो अगर आप percentage के लिख रहे हो तो divided by 100 आएगा तो यहां 75 यह 25 आएगा अगर आप 1 में से ले रहे हो तो यह पॉइंट में आजाएगा 4 में से ले रहे हो तो 3 is to 1 डिपेंड आप किस में से ले रहे हो तो इसका answer अगर आप देखें कुछ भी करके देख लीजे आप आपका आपको यह 25.45 के आसपस आएगा जिसको मैं एप्रॉक्सिमेटली 35.5 कह सकते हैं अब यहां समझने वाली एक चीज है जिसका परसेंटेज आप बढ़ेगा जिसका परसेंटेज जादा मेरा अभरेज है अब उसकी तरफ हो जाता है जिसका परसेंटेज जादा मेरा Сबके सब्सक्राइट कर देसे पर सब्सक्राइब से निकल के तरफ आएगी तरफ आएगी जैसे यहां के बात करें अल्मोस्कार्बन त्वेल्ट जो मैक्सिमम पाया जाता है मलब यह सकते हैं मुझे एक्जेक्टली पता नहीं कितना परसेंटेज होगा बट नाइटी तुम निकालने जाओगे तो अवरिज कहां शिफ्ट हो जाएगी यहां पर सब्सक्राइब म hè यहां परसेंटेज के तुम सो आइसोटोप अब अगर मान लीजिए दो आइसोटोप हैं तो आप दो को एड़ करोगे डिवाइड़ बाइ हंड्रेड क्या परसेंटेज में ले रहे हो तो इसको हम कहते हैं एवरेज मास नंबर उमिद करता हूँ यह समझ में अगर माल ची किसी के तीन तीन इसो टोप से प्लस फिर से एक और आजाएगा परसेंटेज मेराट वाइसोटोप मास ओफ आईसोटोप तो जो भी आईसोटोप दिया होगा उसका मास मुल्टिपलेड वाइसका कितना पर्सेंटेज है डिवाइड बाई हंड्रेट अब आप समझ लो अगर पर्सेंटेज की जगह है आप अगर 0.75 लिखते तो डिवाइड बाई बाई वान आएगा अगर आप उसमें 3 और 4 के टमस में लिखते हो 3 1 6 2 2 3 तो डिवाइड बाई डिपेंड आप टोटल कितना ले र आते हैं इसके ओपर questions आते हैं और questions बनते हैं आप लोगों request करोंगा OP टेंडन या KS वर्मा की कोई भी आप बुक उठा लीजेगा जैई नीट की बुक है और उसमें से इससे related questions को solve करने की कोशिश कीजिएगा ठीक है मलते हैं अगले वीडियो में तेल दन बाबाई टिक कर अगर ऑले में अगले मिंटोर देखब छूका कि एंगले एंगा लहएं